चलिए अब आपको सीधे लिए चलते हैं 36 गर के दंतेवाडा में जहांपर शहिदों को शरत्दानजली देने पहुँचे है मुखिमंत्री बुपेश बगेल आपको बता दे कि कल 36 गर के दंतेवाडा जिले में नकसली हमले में 11 जवान शहीद हो गये इसके बाद आज उने इश्रदानजली देने पहुंचे हैं मुख्यमंत्री गुपेश बगेल यहां सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं इस वक्त दंतेवाडा से सीएम गुपेश बगेल पहुंचे हैं शहीदों को इश्रदानजली देने कल दंतेवारा में हुई नक्सली हमले में 11 जवान शहीद हुए थी इस खबर पर और अधिक जानकारी देनी के लिए हमारे साथ phone lying पर जुड़े चुके हैं भूकल समःत्पेाता राजीर तिवारी राजीव कल दंतेवाडा में जो जवान शहीद हुए हैं 11 जवान शहीद हुए हैं ऐसे में आज उने शुर्दांजली देने मुख्यमंतरी बुपेश बगेल पहुचे हैं दंतेवाडा क्या कुछ अपडेट है इसे लेकर बिल्कुल अकल छट्चत करके दंतेवाडा में जिस तर रस्ते नक्सली हमला हुआ उसके बाद मुख्यमंतरी बुपेश बगेल की स्टेटमेंट दिये कि नक्सलियों को ठोड़ा नहीं जाएगा नक्सलियों से जो लड़ाई है और इस समय यहां पर पहुंचे हुए दंतेव कि यहां पर भारी संखे बने फिलीट चुपे हुए है और लागता सुधक्षावल को जो जवान है अधिकारी उस वहां पर सचाप्रेशन कर रहते हैं और सचाप्रेशन करके कि लौट रही घीर वहां पर आई एक्टी के दोरा विस्पोर्ट किया गया और प्री गारी में कि यहां जाओ संगे धारभी कखाया और मुख़्मंतृ कि आपको लोगया उसरी चाहिए बन वरांडी को सहीरतू कि द्सवभ एक कायरा हमला बताया और हुरी ज़े देम प्रतु पीने आपक्र, कि जो भी नक्सली हीगा, जहां भी फकड़ा जाएगा, और जो भी रहीद हो गए जवान, उनके परिवार के साथ सरक्षार है, परिवार के सब कर रहे हैं कि मैं खड़ा हूं, उनके बच्चों के लिए जो भी सायत आओगी मैं खड़ा रहूंगा, लेकि फिलहाल गटा लेकिन सीम ने कड़े शब्दों में चेतावनी भी दे दिये नक्सलियों को केंदरी ना चेजन्सिया लागता जिस परता पर काम कर रहे थी और तमाम नक्सली सरेंडर कर रहे थे और बहुत के ऐसे बड़े नक्सली नेता थे जो सरेंडर करने वाले थे और उनसी दौरान जो इघटना घटी है या एक तिंटा का विसा है, क्योंकि केंदरी किदि कर दो एक तरीका से वापर काम कर रहे थी वारिवाजी समाज में जो युगाओं को एक मैगजीन देकर के जो इनका आतन के नक्सलीयों का जो एक पत्त होता है मैगजीन होता है जिस पस्दिय कर प्रिनवास करते हैं इस वाम प्रूप लग लाया जा रहा था और चीजों के इस प्रूप लाने के कोशिश की तरीक शत्तित दर्ट जता साथ देखिए शत्तित गुश्चा बंगा लेतुगा एक बेर से नक्सलीयों का जहां से इसार होता है तो कोई नो कोई बड़ा इन्माल में था कोई जो बड़े नकली में नेता था हो काफी पाफ्राय हुश्यों की जुक एक का जुका रहे था और सुरक्षाबल में वहां के अस्तानियों लोगों को अंगार रहते हुश्यों बखराय हुश्यों और इस बड़ी घटना को अंजाम देने की लगाता इस तरका इंफरमेशन मिल भी रहा था यही वजा है कि जब इंफरमेशन मिला सुरक्ष कि जो भी सहाइता चाहिए आपको फिंफरमेशन मिल चरेगी और नक्सलियों को फोड़ा नहीं जाए और मुक्ष्यमंत्री को फोड़ा रहे जाएगा और लागातार सब्सक्राप्रेशन जारी जाएगा सब को फकड़ा जाएगा तो यह एक बड़ा सदम है और आज रधियंता में करेकर दद मुक्तकिक को फोड़ा है और अनिक्रित सब्सक्राइगा आप से चीट मां के भाचा इसकन मुक्तकी सब्सक्राइगाँ or धित्सों कर रहे जाई बन्तेवारा आप भी बात कीजिए या जो नक्सली बेल्ट है यहां पे लिश्का सबाई संचा में नक्सली चुपे हुए है बड़े संचा में जो है दूख सहीदाओं को नमन सर्दान से अर्पित करता हूं और इसके साथ ही जिस परकार से इन्होंने इस शित्र की रक्षा के लिए अपने कुर्बानी दिये हैं यह अमर रहेंगे पार्टी सजे उनको याद करती रहेगी देश उनको याद करता रहेगा और निश्चत रूप से मैं मा इसको तुरंट रोकना चाहिए किसी की भी क्लिंग क्लिंग होती है और यह जो प्रकार से जमान से ही दो रहे हैं उनकी रक्षा के हितू स्टेट गवर्मेंट को बहुत चिंता करके व्यस्ता करनी चाहिए अगर ऐसी घटना रिपीट नहों तो ऐसा को इसका सीधा तरीका य उपर उठ करके हम कैसे रोके हमारे जवानों को तो जवान हमारी सुरक्षा में लगें तो उसकी चिंता करके व्यवस्ता करनी चाहिए जी तो इस वक्त आप सुन रहे थे मुख्यमंद्री वुपेश बगेल को जिनोंने टार्गेट किलिंग की यहां पर बात की है साथ ही सुरक्षा व्यवस्ता को लेकर केंद्र और राज्य सरकार दोनों को पुक्ता इंतजाम करने को कहा दंतिवाडा से सुवक्त आपको लाइव तस्वीरे दिखा रहे हैं मुख्यमंद्री वुपेश बगेल वहाँ पर पहुँच चुके हैं परिजनों को इस वक्त वेस्तान तो ना दे रहे हैं मिल रहे हैं परिजनों से सीजी तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं दंतिवाडा से जहां पर शहीदों का अंतिम संस्कार किया जाएगा श्रद्दा सुमन अर्पित करने पहुँचे हैं मुख्यमंद्री वुपेश बगेल इस दोरान बीजेपी प्रदेशा अध्यक्ष उम्माथुर भी दंतिवाडा पहुँचे और शहीदों को श्रद्दान जली दी साथ ही उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि बेहत दुखद है सुरक्षा व्यवस्था को लेकर उन्होंने सवाल उठाए कर्षा कर्दों कर्दों बातब है प्रद़्स प्राइबाश साथ है